हेलो जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari tak पे। हम पुनः उपस्थित है एक नए वीडियो में। ये वीडियो पेडागॉजी, जिसको आपने बहुत प्यार दिया है, इससे पहले भी मैंने मैथ पेडागॉजी का वीडियो डाला था और आज भी हम आपको मैथ पेडागॉजी का वैसे प्रश्न जैसे एनसीएफ हो गया, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 जिसको राष्ट्रीय पाठ्यचर्या बोलते हैं, वहाँ से प्रश्न आपको लिए हैं और बिल्कुल वहाँ से पूछेगा ही आपको। ईवीएस हो या बाल विकास हो या मैथ हो, लैंग्वेज वन में आप हिंदी लिए हो या इंग्लिश लिए हो, कुछ भी लिए हो, वहाँ आपको प्रश्न देखने को मिलेगा। आप बस वीडियो में बने रहिए, आपको खुद पता चल जाएगा क्वेश्चन का लेवल क्या है। बहुत आसान है, बस इसको समझना है। सीटेट का मतलब ही होता है कि बच्चा ही सब कुछ, बाल केंद्रित होना चाहिए, यानी बच्चे को ही सब कुछ मान के चलना है, बच्चे को ही भगवान मानना है अगर सीटेट पास करना है तो। और जब शिक्षक बन जाइए तब बाद की बात है, पहले बच्चे को ही सर्वोपरि मान के चलना है। शिक्षक कभी भी एनसीएफ के आधार पे, 2005 के आधार पे कभी भी सर्वोपरि नहीं होता है, बाल केंद्रित होता है, यानी बालक ही सब कुछ होता है, बालक पे ही आपको जैसे बालक बोले वैसे ही चलना है। तो तमाम टॉपिक पे बात करेंगे, कुछ प्रश्न है, पाँच छः सात प्रश्न है समथिंग। और सबसे पहले हम ये बताएंगे, चूंकि आज दिन में भी हम वीडियो नहीं ला पाए, रीजन ये था कि दरभंगा में जोश टॉक्स, आप नाम जानते होंगे जोश टॉक्स, तो उस पर मुझे उस सेमिनार में जाने का मौका मिला। naukari tak आप लोग का इतना प्यार मिलता है, शायद इसीलिए वहाँ तक मुझे जाने का मौका मिला। आपके प्यार के बिना हम अधूरा है, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ढेर सारी प्यार। इसी तरह अपना प्यार बनाए रखिए, एक दिन आप भी हमारे सामने, हमारे साथ, हमारे चैनल पे होंगे। और ये भी चूंकि आपका चैनल है, naukari tak एक मेंबर है, फैमिली मेंबर है, इस मेंबर में आप सभी हैं, तो इसी तरह आप सपोर्ट देते रहिए और इसी तरह हम जितना हो सकता है सौ परसेंट आपको देने का प्रयास करेंगे। चलिए आप ज़्यादा बात नहीं करेंगे, अब वीडियो पे आते हैं। ये क्या है, मैथ पेडागॉजी। मैंने क्या बोला, आज जो हम बात करने वाले हैं, देखिए मैथ पेडागॉजी का हम बात करेंगे। मैथ पेडागॉजी ये है कहने के लिए मैथ पेडागॉजी, ठीक है, लेकिन इसको आप कॉमन लीजिए, कॉमन कॉमन किसके लिए, for all subject, all subject, या सीडीपी हो या ईवीएस हो या मैथ पेपर वन हो, पेपर वन या पेपर टू हो या हिंदी हो या इंग्लिश हो या संस्कृत हो या साइंस हो या एसएसटी हो, ये जो हम आज बताएंगे क्वेश्चन कुछ सब में काम आएगा। मैं रियली बोल रहा हूं, आप बस 10 मिनट हमें दीजिए, 10 से 15 मिनट, आपको चुटकी में इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिलेगा और बनेगा। पहले नोट्स, कॉपी नोट्स रखिए, पहले आप समझिए, लिखना नहीं है, नोट्स नहीं बनाना है, बिल्कुल नहीं, ठीक है। चलिए अब चलते हैं प्रश्न पे। पहला प्रश्न आपके सामने ये है, क्वेश्चन बोलता है इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में पढ़ लेंगे, हिंदी मीडियम वाले हिंदी में, दोनों मैंने, चूंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक, क्या बोला ये वर्ड है, हमेशा आपको देखने को मिलेगा, रचनात्मक आकलन के लिए प्रयोग नहीं है, नहीं वाला पूछा है, यानी जब भी नहीं लग जाए इसका मतलब है आपसे गलत ऑप्शन पूछा है। तो मैं एक चीज बताऊंगा, जब भी रचनात्मक आकलन आवे, रचनात्मक आकलन का मतलब समझिए, आप बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। रचनात्मक मतलब बच्चा खुद से करके सीखे, ठीक है। जैसे इसका एक चीज देखिए, आपको दिखाते हैं, रचनात्मक आकलन का मतलब समझ लीजिए कुछ, मैं चाहूं तो इसको लिख के या समझा, लेकिन चूंकि मैं आपको सिंपल में, चूंकि मेरा समय भी बचेगा और आपको ज्यादा क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। रचनात्मक आकलन, रचनात्मक आकलन शिक्षकों को छात्र समझ, सीखने की जरूरतों और पाठ इकाई या पाठ्यक्रम के दौरान अकादमिक प्रगति के मूल्यांकन के लिए किया जाता है। रचनात्मक आकलन का मतलब हुआ बच्चे का एवेल्युएशन करना, यानी आप कहते हैं कि बच्चा जब एक साल पढ़ लेता है या कभी-कभी साल के बीच में भी एग्जाम लिया जाता है, क्यों? क्योंकि बच्चा क्या सीखा है, बच्चे में क्या कमियां हैं, या हम में तो कुछ कमी नहीं है शिक्षक में कि बच्चे को हम समझा नहीं पा रहे। बच्चे में कोई कमी नहीं होता है, कमी हम में होता है जो बच्चा को समझा नहीं पाते हैं। तो यही बोला है कि रचनात्मक आकलन शिक्षकों को, यानी हम शिक्षकों को, जैसे अभी आपको हम पढ़ा रहे हैं तो आपका टेस्ट भी करते हैं, आप जवाब दे पाते हैं कि नहीं, क्यों? क्योंकि ये जानने के लिए कि आपकी समझ कितनी हो गई है, इसकी सीखने की जरूरत क्या है, उसकी पाठ और इकाई की योजना क्या है। देखिए रचनात्मक आकलन, ये जितना पॉइंट है यहां से क्वेश्चन बनता है, जब इसको आप समझ लीजिएगा तो क्वेश्चन आप देखते मात्रा बनाइएगा। देखिए हम पढ़ नहीं रहे हैं बल्कि आपको कम समय में समझाने का प्रयास करते हैं, इसको आप निगेटिव मत लीजिएगा प्लीज। रचनात्मक आकलन में अध्यापक, चूंकि अभी हम अध्यापक हुए, आपके लिए तो मैं अध्यापक हूं, आप ऐसे लेके चलिए। रचनात्मक आकलन में अध्यापक जो है पाठ को पढ़ाते समय यह जांच करता है कि बच्चे ने ज्ञान को कितना ग्रहण किया है। जब हम अभी आपको पढ़ा रहे हैं और क्वेश्चन भी पूछ रहे हैं बीच बीच में, क्यों ऐसा? इसीलिए चूंकि आपने कितना समझा, आप समझे भी कि नहीं, इस चीज को जानने के लिए प्रश्न पूछ रहे हैं कि नहीं, इसी को बोलते हैं रचनात्मक आकलन। आकलन का मतलब मूल्यांकन, किसी भी चीज का इवेल्युएट करना, पता लगाना कि बच्चे कितने तक जाने, बच्चा समझा कि नहीं। ठीक है, रचनात्मक आकलन का मतलब क्या हुआ? अध्यापक को यह जानना पढ़ाते समय कि बच्चा ने कितना सीखा। दूसरा, यहां देखिए, ये भी एक पॉइंट है, यहां भी रचनात्मक आकलन विद्यार्थियों को यह जानने का अवसर, अवसर प्रदान करता है कि उसे कहां सुधार की आवश्यकता है। देखिए, पहला रचनात्मक आकलन जो होता है शिक्षकों को, देखिए क्या बोला है, शिक्षकों को यह बताता है कि बच्चा ने क्या सीखा है, कितना सीखा है, और साथ में वही रचनात्मक आकलन विद्यार्थियों को यह जानने का अवसर, अवसर क्या है, एक पॉजिटिव वर्ड है, याद रखिएगा, जहां भी पॉजिटिव वर्ड है, जब भी पॉजिटिव अवसर प्रदान करता है बच्चे को, क्या चीज के लिए, कि उसे कहां उससे, कहां उसमें कमी रह गया, कहां त्रुटि रह गया। हम, आ, ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी होंगे जो ऑलरेडी सीटेट पास होंगे, एक नंबर से सीटेट छूट गया होगा, बाय the वे किन्हीं का इक्यासी पर लटक गया ओबीसी वाले का, बिरासी पे पास माने जाते हैं, तो वो अपने आप को आकलन करेंगे हमें क्या कमी रह गया, तो उसी को बोलते हैं रचनात्मक आकलन करना खुद से, समझ गए ना। और शिक्षकों को रचनात्मक आकलन का फायदा ये होता है कि बच्चा कितना सीखा है, यानी दोनों को फायदा है, शिक्षकों को भी और विद्यार्थी को भी। तो रचनात्मक आकलन का बहुत महत्वपूर्ण रोल है बच्चे को पढ़ाने में, समझ गए ना। यहां से दो क्वेश्चन बन गया। दूसरा, यहां से भी एक क्वेश्चन बनेगा, तीन पॉइंट। रचनात्मक आकलन के उपकरण कौन कौन से हैं, कौन कौन उपकरण है, इसको याद कर लीजिए इतना पॉइंट को, कौन कौन उपकरण है। पहला उपकरण है छात्रों का पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो बनाना, उपख्यानात्मक अभिलेख बनाना, क्षेत्र भ्रमण, भ्रमण। जब आप बच्चे होंगे, सरकारी विद्यालय में पढ़ते होंगे, तो देखिएगा आपको टूर पर मतलब भ्रमण के लिए ले जाया जाता है बस से। अभी बच्चे को ले जाया जाता है ना, क्यों? क्योंकि वो पर्यावरण में देखेगा क्या है कैसे है, सीखने का मौका मिलता है। ये सब रचनात्मक आकलन। मौखिक प्रश्न उत्तर, देखिएगा बीच बीच में मास्टर आपसे पूछता होगा बचपन में, या आप भी पढ़ाते होंगे तो आप बच्चे से पूछते होंगे, जैसे मैं आपसे पूछता हूँ बीच बीच में। दूसरा, अवलोकन डायरी के बच्चे ने क्या सीखा, यानी ये चार, ये पांच क्या है, रचनात्मक आकलन के उपकरण है। कौन कौन? पोर्टफोलियो, उपख्यानात्मक अभिलेख, क्षेत्र भ्रमण और मौखिक प्रश्न उत्तर और अवलोकन डायरी, ये पांच क्या है, रचनात्मक आकलन के उपकरण है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन क्या बोला है। अब क्वेश्चन पे आइए, मैं उल्टा पढ़ाऊंगा। क्या बोला, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए प्रयोग नहीं है? आपसे गलत पूछा है, तो ये बताइए, छात्रों का पोर्टफोलियो ये तो उपकरण है ना, आपसे पूछा है कौन सा प्रयोग में नहीं है, तो ये तो है, लेकिन आपसे नहीं पूछा है, नहीं मतलब गलत बताइए, गलत।
तो रचनात्मक आकलन के ये तो आता है पोर्टफोलियो। चलिए ये क्या है, उपख्यानात्मक अभी पढ़ा है, ये सब क्या है, ये सब, ये सब क्या है, ये सब आपको उपकरण है रचनात्मक आकलन के अंदर। और क्षेत्र भ्रमण ये भी पढ़ा है अभी, तो ये भी है। आपसे क्या पूछा है, इनमें से कौन नहीं है, तो कौन नहीं है, संक्रांत। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, क्योंकि आपसे नहीं पूछा है तो गलत चुनना है। ये बताइए, मैं जानता हूं वीडियो लंबा हो जाता है, एक क्वेश्चन को समझाने में हम समय लेते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको समझ में मजा आता होगा। हम चाहे तो पिकअप में बता देंगे, बहुत सारे चैनल है, खटाखट बता देंगे। क्यों? क्योंकि उसका मिलियन में सब्सक्राइबर है। लेकिन हम चाहते हैं कि आप हमसे सीखें, हमें भी प्यार दें, हमारा भी सब्सक्राइबर बढ़े, है ना, और हमें भी लोग जाने, इसीलिए हम थोड़ा स्लो चलते हैं। अगर स्लो में दिक्कत है तो कमेंट में लिख दीजिएगा, हम फास्ट पढ़ाएंगे। लेकिन वाकई में इस पढ़ाने के स्टाइल से आप अगर संतुष्ट है तो वो भी लिखिएगा, सर आप इसी तरह पढ़ाइए तो इसी वे में चलेंगे। ठीक है सर, चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। ये तो हो गया। ये देखिए क्वेश्चन पहले देखिए, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, यहां से क्वेश्चन आएगा। देखिए एनसीएफ, एक नोट बनाइए, एनसीएफ 2005, यहां से क्वेश्चन तो पूछेगा ही, इस पे एक टॉपिक लाएंगे हम, ठीक है। तो एनसीएफ, एनसीएफ जिसको हिंदी में बोलते हैं राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा, हिंदी में बल देता है कि स्कूल गणित गतिविधि आधारित हो। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या बल देता है किस चीज पे, कि स्कूल का जो गणित है, बच्चे में जो स्कूल में जो गणित सिखाया जाएगा उसको गतिविधि के माध्यम से, यानी अगर दो प्लस दो बच्चे को सिखा रहे चार है तो उसको उंगली में भी सिखाते हैं, देखो दो उंगली ये हुआ दो, दो दो चार हो गया। तो क्यों गतिविधि करके बताते हैं जिससे कि बच्चे को समझ में आवे, वो प्रैक्टिकली जान सके। क्यों आपसे पूछा है क्यों, तो क्यों की, इसका जवाब ढूंढिए आप। यह विद्यार्थियों को आजीविका कमाने के लिए, बताइए बच्चे को हम पढ़ाएंगे कि भविष्य में कमाने के लिए? अभी आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, सीटेट पास करेंगे, भविष्य में आपकी आजीविका यानी नौकरी मिलेगी। सभी लोग नौकरी के लिए पढ़ते हैं, लेकिन ये बताइए बच्चे को बचपन में ही पढ़ाएंगे कि नहीं पढ़ोगे तो भविष्य में नौकरी नहीं लगेगा, शादी नहीं होगा, कोई बाप बेटी नहीं देगा, ऐसा तो नहीं कहेंगे। तो ये तो गलत ऑप्शन हो गया। चलिए अब आगे देखिए, यह विद्यार्थियों को गणित में अर्थपूर्ण समस्याओं को हल करने सुलझने के लिए प्रोत्साहित करता है। ये तो बात सही है, चलिए ये हो सकता है। क्यों कि बच्चे में, बच्चा जब मैथ सीखेगा तो उसमें क्या कमी है, ऐसा क्यों हुआ, ये सब तो जानेगा ना, समस्या को सुलझाएगा, ये सही है। अब ये देखिए, गणित में अमूर्त संकल्पनाओं को समझने के लिए मूर्त अनुभव उपलब्ध कराता है। बिल्कुल बात है, जो चीज समझ में नहीं आएगा, अब मान लीजिए बोलेंगे दो प्लस दो चार होता है, उसको समझा नहीं पा रहे, तो क्या बोलेंगे, देखो बाबू ये दो क्या है, दो उंगली है, ये क्या है, दो उंगली इधर, दोनों को जोड़िएगा तो क्या हो गया, दो दो चार हो गया। और ऐसे ही बोलेंगे दो प्लस दो चार होता है, रट लो, याद कर लो, तो बच्चा समझेगा, वो अमूर्त हो गया। अमूर्त का मतलब जिस चीज को छू सकते हैं, तो अमूर्त से मूर्त की तरफ समझाना है, तो ये ऑप्शन आपका हो सकता है, यानी दोनों हो सकता है। आगे बढ़िए, यही एनसीएफ बल देता है कि यह प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को मनोरंजन का समय उपलब्ध कराता है। बताइए, गणित खाली बच्चों को मनोरंजन करने के लिए होता है, इंटरटेनमेंट करने के लिए होता है, ये तो कोई डांस पार्टी तो होने का है। हाँ, लेकिन गतिविधि के माध्यम से बच्चे को पढ़ाना है। तो आपसे पूछा है सही विकल्प का चयन करें, ऐसे ही पूछेगा आप। अब क्वेश्चन आसान है, देखिए हिंदी मीडियम वाला ये देखिए, बी और सी, ए और सी कौन कौन सही है, केवल डी या ए और डी, ये इंग्लिश मीडियम वालों के लिए है। तो क्या है, बी और सी सही है ना, तो हमें जहां तक लगता है कि ऑप्शन नंबर ए होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए। इसका आंसर भी देख लेते हैं, चलिए चलिए ऑप्शन नंबर ए है, है ना, ये ऑप्शन नंबर ए, यानी बी और सी सही विकल्प है, बी और सी सही विकल्प है। और इसके एक बार जान भी लेते हैं। चलिए, राष्ट्रीय जो पाठ्यचर्या होता है जिसको एनसीएफ बोलते हैं इंग्लिश में, एनसीएफ 2005, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा जिसको इंग्लिश में एनसीएफ बोलते हैं, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, बल देता है कि, इस पॉइंट को याद कर लीजिए, समझ लीजिए, बिल्कुल सबसे क्वेश्चन बनता है, इसीलिए आपको हम ये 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 ये, ये कुछ अलग लाए हम आपके लिए। हमें तो आंसर पता है, लेकिन आपको कुछ जेहन में भी याद हो जाए। किस चीज पर बल देता है, जब स्कूल गणित गतिविधि आधारित हो, यानी स्कूल में जो गणित पढ़ाया जाए उसको गतिविधि करके बताया जाए। ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसा इसलिए किया जाता है बच्चों के बीच क्योंकि यह विद्यार्थियों को, किसको, विद्यार्थी को गणित में अर्थपूर्ण समस्याओं को हल करने, सुलझाने के लिए प्रोत्साहित, प्रोत्साहित क्या पॉजिटिव वर्ड है, ध्यान दीजिएगा, पॉजिटिव वर्ड है, प्रोत्साहित करता है। और देखिए यह बल देता है क्योंकि गणित में अमूर्त, अमूर्त संकल्पनाओं को समझने के लिए मूर्त अनुभव उपलब्ध कराता है, यानी अमूर्त से मूर्त की तरफ जाएंगे, ये एनसीएफ बताता है। इतना ही नहीं, बच्चे को कल्पनाशीलता, गतिविधियों और सवालों की मदद करता है। सवाल को कैसे बनाया जाए इसमें भी मदद करता है। सीखने और सीखने के दौरान अपने अनुभवों पर विचार करने का अवसर, अवसर क्या है, एक पॉजिटिव वर्ड है, जैसे ही सब वर्ड दिखे पॉजिटिव में आपको क्लिक मार देना है। तो एनसीएफ बल देता है कि बच्चे को ज्यादा समझ में आवे, समस्या का समाधान करे, अमूर्त से मूर्त की तरफ जाए, किसी भी चीज के बारे में सोचे। चूंकि बच्चा कहते हैं अरे बहुत चंचल बच्चा है, बहुत क्वेश्चन पूछता है, नहीं, वो क्रिएटिव बच्चा है, कंस्ट्रक्टिव बच्चा है, और बच्चा एक साइंटिस्ट होता है। क्यों? बच्चा सक्रिय होता है, ये सब पॉइंट है। और सीखने और सीखने के दौरान अपने अनुभवों पर विचार करने का अवसर देता है। अब वही क्वेश्चन था, समझ में आ गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, ये देखिए क्वेश्चन, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा मानता है कि गणित में चिंतन, ये प्रश्न मैंने कल करवाया था, गणित में चिंतन और तर्कन का एक निश्चित तरीका है, यह दृष्टि चरितार्थ की जा सकती है। यानी बच्चा जब चिंतन करता है, बच्चा चिंतन करता है, तर्क करता है, सर ऐसे क्यों हुआ, क्यों हुआ, तो इसके बारे में आपको बताना है क्यों छात्रों को विशेष अनुशिक्षण देकर, अन्वेषण, उपागम, हस्तकौशल सामग्री का उपयोग करके, अवधारणाओं को वास्तविक जीवन से संबंध जोड़ना और छात्रों को चर्चा में सम्मिलित करना। ये देखने से ही लगता है ये ऑप्शन होगा। क्यों? एनसीएफ 2005 बल देता है कि बच्चे को खुद से करने का अवसर दीजिए, अवसर दीजिए। बच्चा अपने वास्तविक जीवन से इर्द गिर्द से कुछ सीखे। अगर, अगर जो सीख रहा है, घटाव सीखा है, तो उसको मार्केट में कुछ सामान लेने के लिए भेजिए, पैसा दीजिए, तो वहां अगर सही अगर उसको जोड़ना आता होगा तो दुकान पे गलती नहीं, हिसाब नहीं करेगा। तो क्या बोला है, बच्चा अन्वेषण, उपागम, हस्त कौशल, यानी बच्चा खुद से खोज करता है। ये सब क्या है, पॉजिटिव वर्ड है, वास्तविक जीवन से संबंध जोड़ता है उसको और छात्रों को चर्चा में सम्मिलित करता है। ऑप्शन नंबर बी ही होगा बिल्कुल। और गणित की सभी पाठ्यपुस्तकों को दोबारा लिखकर, ये तो जब भी दोबारा लिखिए ये सब निगेटिव वर्ड है। और क्या है, पाठ्य पुस्तक में दी गई समस्याओं को हल करने पर बल देकर, ये सब गलत है। बच्चा को न पीटना है, न रटवाना है, न बल देना है, ये सब गलत है। ऑप्शन नंबर बी। फिर भी आप देखिए, देखिए यहां से भी प्रश्न बनता है, सब इंपॉर्टेंट है, उसी का आंसर है, लेकिन इसको समझिए। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 मानता है कि गणित, गणित में चिंतन और तर्कन, गणित में चिंतन और तर्कन का एक निश्चित तरीके के अनुसार होता है। इसकी पुष्टि गणित में अन्वेषण, देखिए है ना, अन्वेषण, उपागम, हस्त कौशल सामग्री का उपयोग, ये सब पॉजिटिव वर्ड है। अवधारणाओं का वास्तविक जीवन से जोड़ना जब भी गणित में आवे, और छात्रों को चर्चा में सम्मिलित करना आदि होता है, एनसीएफ बल देता है, और यही ऑप्शन में आपका था, इसलिए सही है। दूसरा, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, यहां से भी क्वेश्चन पूछता है, इस सब पॉइंट से क्वेश्चन पूछेगा। मार्गदर्शी सिद्धांत है क्या, कि ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना, जो भी बच्चा सीखे उसको क्षेत्र भ्रमण पर ले जाइए, उसको कहिए कि ये सब दिखाइए, पक्षी दिखाइए, पौधा दिखाइए, ये इस चीज़ का पौधा है, इससे बच्चे के माइंड में स्टक करेगा और ज़्यादा नॉलेज होगा। क्योंकि ज्ञान को क्या किया आप स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़े हैं। अब स्कूली ज्ञान ले लिया और उसको बाहर जाता है तो कुत्ता क्या वो समझ ही नहीं पा रहा है, है ना, तो स्कूल से जोड़ना है। पढ़ाई को रटने की प्रणाली से अलग किया जाए, यानी बच्चे को रटने पर ध्यान नहीं देना है, ये गलत बात है। पाठ्यचर्या जो होता है, पाठ्यचर्या केवल पाठ्य पुस्तक केंद्रित ही नहीं हो, ठीक है। दूसरा, विद्यालय में दी जाने वाली शिक्षा को विभिन्न प्रकार की गतिविधियों से जोड़ा जाए। देखिए है ना कि बच्चे को काम काम में सिखा दे, खेलते हुए सिखा दे, उसको गतिविधि से जोड़े। जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं, उदाहरण से समझा रहे हैं, क्यों आपको गतिविधि से जोड़ रहे हैं, जिससे आपको ज़्यादा समझ में आवे। ये सब एनसीएफ बल देता है। राष्ट्रीय मूल्य के प्रति आस्थापना विद्यार्थी तैयार हो या राष्ट्रीय महत्व के बिंदुओं को पाठ्यक्रम में शामिल किया गया हो, ये सब समझिए बात को, बहुत अच्छा लगा होगा अभी तक। चलिए अब देखिए क्या बोला है, अब ये प्रश्न देखिए क्या बोलता है। अब इसी टाइप का प्रश्न पूछेगा, दिए गए दो कथन को जैसे ए और कारण की चिन्हित कीजिए। जैसे देखिए ये इंग्लिश में लिखा हुआ हिंदी मीडियम वाला, इसको देखिए ध्यान से, क्वेश्चन भी पढ़ने का तरीका देखिए, और ये ये यानी ये हुआ क्वेश्चन और ये इसका उत्तर। अब आपको बोला सही विकल्प का चयन कीजिए। ये बोला प्राथमिक विद्यालय में गणित पाठ्यचर्या को मूर्त से अमूर्त क्यों बनाना चाहिए। पीछे पढ़ाए हैं कि प्राथमिक विद्यालय में जब भी बच्चे को पढ़ाइए तो क्या करना है, मूर्त से अम, अमूर्त की ओर बढ़ाना है। चलिए ठीक है, प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थी बिना सोचे गणित करना आरंभ कर देते हैं क्या, यानी ये दोनों बात सही है कि नहीं। तो इसको समझने के लिए पहले आप ये देखिए, आंसर है, लेकिन इसको समझिए आप, इसको समझिएगा तभी बना पाइएगा। गणित पाठ्यचर्या की प्रकृति अमूर्त होती है। क्या होती है? अमूर्त होती है। अमूर्त, गणित वाकई में अमूर्त होता है, क्योंकि गणित आज क्यों बोलता है गणित हार्ड है, इसीलिए गणित को गतिविधि से जोड़ के बाहरी ज्ञान, स्कूली ज्ञान को बाहरी ज्ञान से जोड़ना है तभी समझेगा। इसीलिए गणित की कोई पूछेगा प्राथमिक में गणित पाठ्यचर्या की प्रकृति क्या होती है, तो बोलिएगा आप अमूर्त। क्यों? अतः प्रारंभिक विद्यालय में गणित पाठ्यचर्या को मूर्त से अमूर्त की ओर, मूर्त से अमूर्त की ओर बढ़ना चाहिए। गणित की प्रकृति कैसे होती है, तो आप बोलिएगा अमूर्त। यहां से भी क्वेश्चन है, इसका मतलब यह हुआ गणित पाठ्यचर्या मूर्त से अमूर्त की ओर। याद कर लीजिए, गणित की जो पाठ्यचर्या है अमूर्त होती है और ये कैसे चलेगी, मूर्त से अमूर्त की ओर बढ़ना चाहिए। यहां से भी एक क्वेश्चन हो गया। अब आगे बढ़िए, एनसीएफ 2005 गणित शिक्षण के अनुसार प्राथमिक विद्यालय के बच्चों का गणितीयकरण आवश्यक है। गणित को ही गणितीयकरण लगा दिए, आवश्यक है, जिसके लिए बच्चों में तार्किक चिंतन की आवश्यकता होती है। यानी बच्चे को सीधे तो नहीं पढ़ा देंगे, बच्चे को पढ़ाना है, उसको बाहरी जीवन से जोड़ना है, जिससे कि बच्चा का दिमाग डेवलप हो। अब दो प्लस दो बोले चार, और तीन प्लस दो बोले तो पांच बोल ही नहीं पा रहा, तो ऐसा नहीं, उसको तार्किक चिंतन, दिमाग भी लगावे बच्चा, ऐसा एबल हो जाए और गणितीकरण हो। अतः प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थी, प्राथमिक स्तर पर जो विद्यार्थी है, चिंतन, चिंतन और सोच के साथ, चिंतन और सोच या सोच के साथ गणित करना आरंभ करता है। यानी बच्चा खुद से सीखे, यानी बच्चे को अवसर दीजिए कि आप खुद कीजिए, आप होमवर्क नहीं देना है बच्चे को ज्यादा, पहले वाला मास्टर करते थे। आपको सीटेट पास करना है तो जब भी बोले कि बच्चे को खूब होमवर्क दीजिए, अभ्यास काम दीजिए, नहीं, जो काम करवाना है गतिविधि के माध्यम से, खेल खेल में करवाना है, यानी बच्चा किसी भी चीज के बारे में सोचे, तार्किक चिंतन करे, वही लिखा है चिंतन के साथ गणित आरंभ करता है। समझ में आया? अब अब क्वेश्चन देखिए, हम उल्टा पढ़ाते हैं। क्या बोला, दिए गए दो कथनों को अभिकथन ए और कारण की तरह चिन्हित किया गया है। पहला क्वेश्चन बोला है कि प्राथमिक विद्यालय में गणित जो है को मूर्त से अमूर्त क्यों पढ़ना चाहिए? ये तो बिल्कुल सही बात है, अभी पढ़ा है। इसका कारण देखिए हिंदी में, प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थी बिना चिंतन बिना चिंतन गणित करना आरंभ करते हैं क्या? लेकिन अभी क्या पढ़ा है, बच्चा को सोचने के लिए अवसर दीजिए। यहां बोला है बिना सोचे, तो इसका मतलब ये गलत है, ये गलत है। अब बोला आपको सही विकल्प का चयन कीजिए ए बी सी डी में। चलिए, आप हिंदी मीडियम वाले हैं तो हिंदी मीडियम वाले पढ़ेंगे। क्या लिखा है, ए और आर दोनों सही है। ए मतलब क्या, ए आर, क्या दोनों सही है? नहीं ना, ये सही है और ये गलत है, तो ये ऑप्शन तो गलत हो गया। बात समझे। अब भी ऑप्शन देखिए क्या बोला, हिंदी में पढ़िए, ए और आर दोनों सही है परंतु आर सही कारण नहीं है। पहले ये बताइए ए और आर जो पढ़े हैं दोनों सही है कहाँ? ए सही है और ये गलत है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। अब ये देखिए, ए सही है परंतु आर गलत है, यानी ए वाला बात जो है बिल्कुल सही है, मूर्त से अमूर्त क्यों जाएंगे, और आर में गलत लिख दिया, बिना चिंतन बच्चे को काम करवाना है क्या? नहीं ना, बच्चा को सोचने देना है। तो ए सही है और ये गलत है। और सी में क्या है, सी में है ए सही है परंतु आर गलत है, बिल्कुल सही बात है ना। और डी को छोड़ दीजिए, इसका मतलब हो गया ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर है। समझ में आया? चलिए ये भी हो गया। चलिए अब ये देखिए, ये क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, ये क्वेश्चन लाए हैं, इसको आप यहां से बहुत प्रश्न पूछता है। एनसीएफ, हम आपको एक टॉपिक लेके आएंगे, एनसीएफ 2005, यहां से क्वेश्चन आपको सभी विषय में मिलेगा। सही बोल रहे हैं सर, ठीक है, इसीलिए ज्यादा हम एनसीएफ पे लाए हैं। राष्ट्रीय अभी अंत तक बने होंगे तो बहुत फायदा होगा, बस पांच मिनट दे दीजिए आप। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित, गणित के कक्षा पर आधारित आकलन के बारे में कौन सा कथन अति उपयुक्त है? यानी आपसे बोला है गणित, गणित के कक्षा पर आधारित आकलन, आधारित आकलन के बारे में, आकलन के बारे में कौन सही है? जब भी आपको गणित के बारे में या आकलन के बारे में पूछे, आकलन बच्चे का रिपोर्ट बनाना कौन सही है, तो हम ऑप्शन नहीं दिए चूंकि इसका हम आपको इसके बारे में कुछ बता देते हैं। यहां देखिए, इसका हम देख देखिए, ये सब बहुत बढ़िया बढ़िया पॉइंट है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित, गणित में कक्षा पर आधारित आकलन, जो गणित में जो आकलन करते हैं, आकलन से विद्यार्थियों के मूल्यांकन के लिए नहीं करना है। अब ऐसा नहीं है कि बच्चे को खाली उसका टेस्ट ले लिए, साप्ताहिक टेस्ट या जब साल के लास्ट में टेस्ट ले लिए इसलिए कि बच्चा पास है या फेल है, नहीं, गलत बात है।
इसलिए करना है बल्कि इसको याद कर लीजिए, प्रतिपुष्टि प्रदान करने के लिए, यानी फीडबैक लेने के लिए। प्रतिपुष्टि का मतलब होता है, प्रतिपुष्टि का मतलब होता है फीडबैक। फीडबैक का मतलब समझिए, यानी गणित में, यानी मान लीजिए अभी हम आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए आप गणित पढ़ रहे हैं और आपको बीच बीच में क्वेश्चन पूछते हैं। क्यों क्वेश्चन पूछना का मतलब हम आपका आकलन कर रहे हैं, यानी कैसा आकलन, रचनात्मक आकलन पढ़ाए है ना। क्यों? क्योंकि आपका फीडबैक लेने के लिए, आपका प्रतिपुष्टि लेने के लिए कि आप कुछ सीख रहे हैं कि नहीं। तो इसीलिए गणित में आकलन किया जाता है। क्यों? प्रतिपुष्टि प्रदान करने एवं शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया को सुधारने के लिए भी करना चाहिए। यानी कि हम में क्या कमी रह गया, यानी हम शिक्षक तो हैं लेकिन हम में भी कुछ कमी होगा जिसके कारण आपको हम नहीं समझा पा रहे, या आप में क्या कमी है जो आप ध्यान नहीं दे रहे। तो आकलन का दो उद्देश्य होता है शिक्षकों के लिए कि बच्चे का फीडबैक ले, दूसरा बच्चे ने कितना सीखा, और तीसरा कि शिक्षक में क्या कमी है। तो वही बात बोला है, फिर पढ़िए, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित में कक्षा पर आधारित जो आकलन है से विद्यार्थियों के मूल्यांकन के लिए नहीं होता है, खाली मूल्यांकन नहीं बल्कि प्रतिपुष्टि प्रदान करने के लिए होता है, यानी फीडबैक लेने के लिए। और साथ में शिक्षण अधिगम का मतलब समझिए कि जब हम आपको पढ़ा रहे हैं, शिक्षण अधिगम का मतलब हुआ आप सीख रहे हैं और हम आपको सिखा रहे हैं, इसी को बोलते हैं शिक्षण अधिगम। इस प्रक्रिया में क्या कमी रह गई है इसको जानना। यहां से भी क्वेश्चन बना बना है ना, वही क्वेश्चन बोला है ना। देखिए क्या बोला, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या के अनुसार गणित में कक्षा पर आधारित आकलन के बारे में कौन सा कथन उपयुक्त है। तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलना इससे विद्यार्थियों का प्रतिपुष्टि प्रदान करना और शिक्षण अधिगम के का के दरमियान क्या कमी रह गया हमें उसको सुधारने में। और दूसरा पॉइंट यहां से भी कभी कभी क्वेश्चन बन जाएगा। देखिए, आकलन बालक के अधिगम का मूल्यांकन करती है। अधिगम में हुई कठिनाइयों का आकलन के द्वारा पता लगाया जा सकता है कि आकलन की प्रक्रिया शिक्षक के लिए भी लागू होती है। इस प्रक्रिया के द्वारा यह पता चलता है कि एक शिक्षक बच्चों को, देखिए एक शिक्षक जो है बच्चों को किस स्तर तक अधिगम कराने में सफल रहा, यानी आकलन जो फीडबैक लेते हैं, प्रतिपुष्टि लेते हैं बच्चे का, इसमें यह भी देखा जाता है क्या, वही बात बोले हैं कि कि शिक्षक शिक्षक जो है बच्चे को किस स्तर तक समझा पाता है। शिक्षक हम अपने आप को तेज समझ ले, खूब फास्ट में पढ़ा दे, तो ये हमारी कोई बहुत बड़ी टैलेंटेड हम नहीं हो गए, नहीं, मेरा काम है कि आपको जेहन में घुसा दे, समझा दे गतिविधि के माध्यम से। तो क्या बोला है, आकलन का उद्देश्य एक शिक्षक के लिए बच्चे को किस स्तर तक अधिगम कराने में सफल रहा। अधिगम मतलब सिखाने, अधिगम का मतलब क्या, सिखाने।
और बच्चे को किस स्तर तक ज्ञान देने में सफल हुए हैं, इस बात की जानकारी मूल्यांकन देती है। देखिए कितनी बड़ी बात है, आकलन या मूल्यांकन का दोनों में दो चीजें हैं। एक तो विद्यार्थी के बारे में जान सकते हैं हम लोग, प्रतिपुष्टि ले सकते हैं कि विद्यार्थी कहाँ तक सीखा है, उसमें क्या कमी है। दूसरा, शिक्षक के भी बारे में जान सकते हैं कि शिक्षक के पास नॉलेज ऐसा है कि नहीं कि बच्चे को समझा पाता है कि नहीं, किस स्तर तक ज्ञान दे पाया कि नहीं। तो यही चीज है, ठीक है। चलिए इसको पहले नोट कर लीजिए आप। आप चलते हैं अगला क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित पाठ्यचर्या का महत्वपूर्ण लक्षण क्या है? कौन सा राष्ट्रीय जो एनसीएफ 2005 है? तो देखिए पहला ऑप्शन, इसे महत्वाकांक्षी और सुसंगत होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, यानी सिंपल होना चाहिए और बच्चे को ज्यादा सिखाए, बच्चे खूब इंटरेस्ट ले, ये बहुत बात सही है। इसे क्रियाकलाप गतिविधियों पर केंद्रित होना चाहिए, बिल्कुल बात सही है। इसको गतिविधि पे, यानी बच्चे को गतिविधि के माध्यम से जोड़ना, ये भी बात सही है। चलिए दोनों सही है, आगे बढ़ते हैं। आकलन को सम्मिलित करना चाहिए, यानी इसमें अधिक संख्या में योगात्मक, योगात्मक जब भी आवे तो ये गलत हो जाएगा, ये ऑप्शन ही गलत है। क्या होता है, कभी भी बच्चे का आकलन हो तो क्या होना चाहिए, योगात्मक से रचनात्मक की तरफ बढ़ना है, याद रखिएगा, रचनात्मक आकलन की तरफ बढ़ना है, समझ गए, सीधे योगात्मक नहीं होगा, तो ये ऑप्शन गलत है। दूसरा, इसे समझ या बोध से अधिक से ऊपर क्रिया विधि और सूत्रों का, सूत्रों का ज्ञान, यानी बच्चे को खाली फॉर्मूला हटा देंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ये भी गलत है, यानी सी और डी गलत है, ए और बी सही है। अब बोला इसमें से कौन सा सही है, तो जो भी हिंदी मीडियम वाले हैं इधर देखिए डैश के बाद ए, ए और सी, तो ए और सी कहाँ है, यहाँ तो ए और बी सही है, आपको सही चुनने के लिए बोला है, तो सी तो सही है ही नहीं, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। आगे ओनली बी, खाली बी सही है क्या, ऐसा तो है नहीं, इसमें ए भी सही है, तो ये भी ऑप्शन गलत। यहाँ क्या है, ए और बी सही है ना, ऑप्शन में देखिए ए और बी सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और डी में क्या है, सी और डी, तो सी और डी तो गलत है और यहाँ सही बोल रहा है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। समझ में आ गया? फिर भी इसका आंसर देख लीजिए थोड़ा, देखिए थोड़ा समझ लीजिए आप। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या सबसे क्वेश्चन बनता है, जितना पॉइंट सभी से क्वेश्चन बन जाएगा, कहीं से भी क्वेश्चन घुमा के पूछ देगा, इसीलिए हम ऐसा लिख के लाए हैं। सही बोल रहे हैं सर, नहीं तो मुझे क्या है बोल के निकल लेंगे सर, लेकिन वाकई में अगर अच्छा लगता है वीडियो तो आप कमेंट में अवश्य लिखिएगा कि सर आप बहुत, चूंकि क्या होता है सर, देखिए जिस तरह आपको जोश की जरूरत होती है, हमें भी मोटिवेशन, जिसको बोलते हैं इंसाइट, इंसाइट मोटिवेशन की जरूरत होती है। आप नहीं तो मैं कहाँ। तो वाकई में, और मुझे पूर्ण विश्वास है आप लोग बहुत प्यार देते भी हैं, लेकिन आपके लाइक या आपके जो भी संगी साथी है उसको भी वीडियो शेयर कीजिए, जिससे कि उस बच्चे का भी भला हो जाए। और कमेंट में ये लिख दीजिएगा सर वाकई में आप कुछ अलग स्टाइल में पढ़ा रहे हैं, ठीक है। ये मेरा प्रयास है, हम कोई ज़्यादा तेज नहीं है, हम अब भी स्टूडेंट ही है, हम अब भी सीखने का प्रयास करते हैं, अधिगम करते हैं, यानी सीखना और सिखाना। अधिगम का मतलब क्या, आप देखिएगा हर जगह आपको अधिगम मिलेगा। एक वर्ड मिलता है ना सीटेट में हमेशा, सीडीपी में अधिगम। अधिगम का मतलब ही होता है सीखना, यानी हमसे आप सीख रहे हैं, हम आपको सिखा रहे हैं, सीखना और सिखाना। ये शुद्ध हिंदी हुआ, ये ठेठी हिंदी हुआ। अधिगम, अधिगम करना यानी आप अधिगम कर रहे हैं, यानी आप सीख रहे हैं, और हम अधिगम करवा रहे हैं यानी हम सिखा रहे हैं। अधिगम का ही मतलब है। ये समझने में हमको छह महीना लग गया, वाकई बोल रहे हैं, हम लोग को इतना बढ़िया समझाने वाला कोई नहीं था, लेकिन चलिए ठीक है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा जो उसका आंसर है उसी को समझा के अनुसार गणित पाठ्यचर्या के महत्वपूर्ण लक्षण है। कौन कौन लक्षण है? पहला लक्षण है कि यह महत्वाकांक्षी और सुसंगत होना चाहिए। चलिए, इसे क्रियाकलाप गतिविधियों पर आधारित केंद्रित होना चाहिए। गणित पाठ्यचर्या को अधिगमकर्ता, ये वर्ड देखिए, अधिगमकर्ता का मतलब हुआ विद्यार्थी, इससे घबराना नहीं है। अधिगमकर्ता बोले या विद्यार्थी बोले या शिक्षार्थी बोले, सब एक ही नाम है, यही है सीटेट। यह घुमाता है बस, बहुत आसान है सीटेट। अधिगमकर्ता का दूसरा नाम विद्यार्थी, यानी आप विद्यार्थी हो गए, और या शिक्षार्थी। तो क्या बोला, गणित पाठ्यचर्या को अधिगमकर्ता के दैनिक जीवन से जोड़ना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, जो भी चीज सिखाइए उसको दैनिक जीवन से जोड़ना है बच्चे को। वर्तमान समय में गणित को विद्यालय के पाठ्य विषयों में विशेष स्थान प्रदान किया जाए। बिल्कुल, कि गणित को एक अलग ही स्थान देना चाहिए, क्योंकि गणित नहीं है तो कुछ नहीं है। गणित का बहुत बड़ा यूज है भविष्य में, क्योंकि बच्चा सीखता है कि जीवन में कैसे आ, कौन सा काम करे, ये क्या होता है वो क्या, चूंकि गणित क्या चिंतन का चीज है, चिंतन तर्क वितर्क का चीज है, इसीलिए इसको अलग से स्थान देना चाहिए। इसको स्क्रीनशॉट लीजिए। चलिए, ये भी एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन एक आंसर दे दिए हैं, ठीक है। इस क्वेश्चन से पहले आप ये पहले जानिए, ये आपको हम बताने का प्रयास करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन पर चलेंगे। उल्टा देखिए मैंने क्या बोला, ये देखिए पहले कुछ चीज देखिए, उसके बाद हम बात करेंगे। चलिए ये देखिए, प्राथमिक कक्षाओं, प्राथमिक कक्षाओं का मतलब समझे, एक से लेकर आप आठवीं तक ले लीजिए, वैसे एक से पांच होता है लेकिन एक से लेकर आठवीं ले लीजिए। प्राथमिक कक्षाओं की गणित पाठ्य पुस्तक, जो पाठ्य पुस्तक का मतलब क्या, बुक, गणित की जो बुक होती है, पाठ्य पुस्तक में उपयोग की गई भाषा, जो देखिएगा आप बचपन में पढ़े होंगे सरकारी स्कूल में तो किताब मिलता है, देखिएगा हिंदी में लिखा होता है, फिर आप तमिल में जाइएगा आंध्र प्रदेश या केरला साइड, तो उस साइड मलयाली में लिखा होता है। क्यों? क्योंकि बच्चा अपने मातृ लैंग्वेज में जल्दी सीखता है। जैसे हम लोग बिहार यूपी से हैं तो यहाँ हिंदी में किताब होगा ज़्यादा, अब इंग्लिश मीडियम होता है प्राइवेट स्कूल में, लेकिन गांव घर के स्कूल में अभी भी गवर्नमेंट स्कूल में मातृभाषा में होता है। क्यों? क्योंकि बच्चा उससे जल्दी कनेक्ट होता है। वही बात बोला है, प्राथमिक कक्षाओं की गणित पाठ्य पुस्तक में उपयोग की गई भाषा विद्यार्थियों की रोजमर्रा की भाषा से बहुत अलग, बहुत अलग नहीं होनी चाहिए। जैसे सिंपल भाषा होना चाहिए किताब में भी। क्यों? क्योंकि बच्चा घर में तो हिंदी बोलता है, आप किताब में इंग्लिश जाके सीखेगा। इसीलिए देखिएगा गांव घर का बच्चा इंग्लिश मीडियम में, तो बच्चे गांव घर के जो गार्जियन लोग हैं वो इंग्लिश मीडियम में बच्चे को डालते हैं कि मेरा बच्चा इंग्लिश मीडियम में, अच्छी बात है, लेकिन वो बच्चा बोल नहीं पाता है, लिख पाता है, समझ पाता है, लेकिन इंग्लिश बोल नहीं पाता। How to speak, आपको कैसे बोलना है कि आपके सामने कोई आ गया, मान लीजिए आप हमसे इंग्लिश बात कर रहे हैं तो हमें भी इंग्लिश बात करना होगा, तो लेकिन बच्चा बोल नहीं पाता है। क्यों? क्योंकि उसके रोजमर्रा यानी उसके घर में इंग्लिश नहीं बोला जा रहा है। तो इसीलिए कहा गया है कि गणित के जो पाठ्य पुस्तक है उसमें जो भाषा हो विद्यार्थियों की रोजमर्रा की भाषा से बहुत अलग नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इससे बच्चे शीघ्र एवं आसानी से गणित को सीख जाते हैं। एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक स्तर के बच्चे को उनकी मातृभाषा, उनकी मातृभाषा यानी मातृभाषा क्या बोलते हैं, रोजमर्रा की भाषा यानी डेली बोले जाने वाली भाषा में विषय वस्तु को सिखाया जाना चाहिए। यानी किताब, कोई भी किताब हो, गणित का है, कोई भी किताब हो, प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों के लिए, 1 से लेकर 8वीं तक के बच्चों के लिए कौन मातृभाषा में होना चाहिए। वही क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, देखिए देखिए वही क्वेश्चन आपको दिया है, क्या दिया है आप बताते हैं। देखिए देखिए क्वेश्चन क्या दिया है। अब अब बना बनाइए आप, निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक कक्षा यानी 1 से लेकर 8वीं तक की गणित पाठ्य पुस्तक, गणित क्या बोला है, गणित पाठ्य पुस्तक के बारे में अति उपयुक्त है यानी महत्वपूर्ण है। क्या देखिए, पाठ्य पुस्तक में दी गई समस्याओं के समाधान को केवल विशेष, जब भी केवल लग गया ये निगेटिव वर्ड है, निगेटिव, निगेटिव यानी मतलब निगेटिव, गलत। आपसे पूछा है सही, सही, सकारात्मक, उपयुक्त कौन है, ये तो गलती हो गया। चलिए क्यों केवल लग गया। पाठ्य पुस्तक में जो बुक होता है में उपयोग की गई भाषा विद्यार्थियों को रोजमर्रा की भाषा से बहुत अलग नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सही बात है। जो डेली बोलचाल की भाषा है, मातृभाषा है, उसी में बुक होना चाहिए, तो ये तो बात सही है भी। आगे बढ़िए, सी ऑप्शन क्या दिया है, पुस्तकों में कहानियों और दूसरे वृत्तांत सम्मिलित नहीं होनी चाहिए। ये तो गलत बात है यार, बच्चा है उसको तो कहानी के माध्यम से ही पढ़ाना चाहिए, ये तो साफ गलती दिया हुआ है, ये ये तो साफ गलती दिया हुआ है, यही गलती हो गया। पुस्तकों में कहानियों और वृत्तांत सम्मिलित नहीं होना चाहिए, ये तो कहानी के माध्यम से ही पढ़ाना चाहिए, यहां बोल रहा नहीं पढ़ाना चाहिए, तो गलती हो गया।
और आपके सामने पूछा है कौन सा सही है, अति उपयुक्त, ऑप्शन ए है जिसमें दिया है क्या, ए और बी सही है, तो बताइए ए तो गलत है और मात्र बी ही सही है, और यहाँ बोल रहा है ए और बी, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ बोला है, ये देखिए हिंदी मीडियम वाले, बी और सी, बी और सी, तो बी सही है लेकिन सी तो सही नहीं है, यानी आपको सही पूछा है तो यहाँ दोनों दे दे, ये भी गलती हो गया। ये देखिए सी, केवल बी, केवल बी अति उपयुक्त है, केवल बी, और देखिए मात्र बी ही सही है, इसका मतलब आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डी को भूल जाइए। समझ में आया? चलिए पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, और ये बताइए वीडियो कैसा लगा। मैं जानता हूँ वीडियो लंबा हो, हो जाता है, क्या कहें सर, और भी चैनल को देखता हूँ उनका तो एक एक घंटा का वीडियो होता है, लेकिन मैं सोचता हूँ बहुत जल्दी इसको हम खत्म करें सर, सही बोल रहे हैं, लेकिन वीडियो कोई लंबा होता है तो कोई दिक्कत तो नहीं, कमेंट में बताइएगा सर प्लीज़। अगर वीडियो देखते हैं तो कमेंट में लिख दीजिएगा नहीं सर वीडियो का टाइमिंग भी सही है, कोई ज़्यादा लंबा भी नहीं है। एक दो अभ्यर्थी पक्का लिखिए जिससे मुझे ये लगे कि नहीं वीडियो ज़्यादा लंबा तो नहीं होता है, और पढ़ाई वाला वीडियो पता नहीं लंबा हो ही जाता है। जब आप भी यूट्यूब पे कभी वीडियो बनाइएगा तो हमारी फीलिंग को समझिएगा। चलिए, और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के बीच खासकर इस वीडियो को भेजकर उसको फायदा हो जाए। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय बिहार, जय भारत।